हलो गाई आज मैं रिव्यू करने वाला हूँ जालिम लोशन की दोस्तो जैसा कि आपको पता है कि आज के समय में फंगल इंफेक्शन जो है और स्किन इंफेक्शन जो है काफी आदा जो है प्रॉब्लम दे रहा है काफी लोगों कोई प्रॉब्लम है जो इसका में एफेक्ट पड़ता है वो अंडर लेक्स में जाहतर देखने को मिलता है लेकिन उसके अलावा पूरी बोड़ी पे भी इसको कहीं जगा पे आपको देखने को मिल जाता है तो इसका अगर आप सही से ट्रीटमेंट नहीं करोगे तो यह दिरे-दिरे बढ़ता जाता है और बोड़ी के उपर कहीं सारे और पार्ट्स पर भी हो जाता है दोस्तो इसको आपने खतम करने का जो सबसे जो भैतरीन तरीका जो है वो तो आपको रहता है कि आप किसी अच्छे जो है स्किन डॉक्टर को दिखा के और वहां से ट्रीटमेंट ले लेकिन जो है शुरवाती तो और पर जो जो इसकी फर्स चेट में आम तोर पर देखा जाता है कि जालिम लोशन लोग यूज़ करते हैं और उससे आपको असर भी काफी अच्छा मिलता है लेकिन दोस्तो आपको इसको सही तरह से इस्तमाल करना है तरीका क्या इसे नहीं पता है दोस्तो आज मैं इस वीडियो में आप आपको फुल डिटेल में बताऊंगा किसको किस तरह से आपने इस्तमाल करना है और दोस्तो इससे आपको क्या-क्या फायदे मिलेंगे और क्या दोस्तो कोई साइड फेक्ट तो नहीं है फुल डिटेल में जानेंगे तो चलिए दोस्तो चार्ट करते हैं सबसे पहले मैं फंगल इंफेक्शन नो खतम करता है, दाद खाज खुझली के लिए काफी कारगर साबित होता है, लेकिन अगर आप फंगल इंफेक्शन जो है, वो काफी समय से दो या तीन साल से है, तो मैं आपको रिकमेंट करूँगा कि पहले आप स्किन डॉक्टर को दिखाएं, लेकिन अगर आपको ये इंफेक्शन जो हुआ है, तो आप इसको फर्स ट्रेट के दोर पे लगा सकते हैं, और ये काफी अच्छा रिजल्ट देता है, दोस्तों मैंने इसको इसको इस्तमाल किया है, मैंने काफी सारे लोगों को रिकमेंट भी किया, उनको भी काफी अच्छा लग सकता है, तो अगर ऐसा नहों कि आप इसको लगाने के बादा अपने हातों को, और उसको कलर को ध्यान रखे, जब सूक जाने के बाद वो कलर आपको कहीं नहीं लगा है, कपड़ों पर कहीं ओर नहीं लगेगा, दोस्तों आपको इसको दिन में दो टाइम लगाना है, उस infection के बिल्कुल साथ साथ जो है उसके boundaries पर भी उसको लगाना है ताकि वो आगे तरफ और नाबड़े पर लेकिन जादा जहां पर आपको infection नहीं है वहाँ उस एरी में आपने उसको नहीं लगाना है क्योंकि जो यह lotion है मैंने यह देखा है कि यह उस जगा को भी थोड़ा सा वो कर देता है damage सा करता है उसके बाद वो proper पूरी तरह से फिर नई skin वहाँ पर आती है तो इसका यह method है तो इसलिए आपने extra और कहीं पर नहीं लगाना है दोस्तो अगर infection जो है आपके private parts के या फिर कोई private area के अंदर है या nose पे या eyes के आसपास है तो दोस्तो मैं इसको आप आपको बिल्कुल भी recommend नहीं करूँ है कि आप इसको वहाँ पर लगाए एक तो private parts पर आप नहीं लगा सकते हैं क्योंकि internally use के लिए दोस्तो इसको safe नहीं माना गया इसको outer body पर या आप skin पर लगा सकते हैं दोस्तो साथ साथ इसको लगाने स्थोड़ी जलन भी होती है वो ज जलन ज्यादा समय के लिए नहीं होती मादर 5-6 मिनट की वो जलन होती है उसके बाद जो है आपको काफी अच्छा रिजल्ट देखने को मिल जाएगा उमीद करता हूँ दोस्तो आपको रीवीई वीडियो पसंद आई होगी दोस्तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना हमाई चैनल को सब्सक्राइब करना और जब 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 अपने दोस्तों शेर करना ताकि सबी लोग जो इस लोशन को इस्तमाल करें कि अपने फंगरी निफेक्शन है दाद खाच खुजली से हमेशा के लिए निजात पास है